Hello everyone, first of all congratulation all student, ढेर सारी बधाइयां CET महाराष्ट्र के अच्छे परसेंटाइल के लिए। पर जैसे ही आज CET का रिजल्ट आया तो आप में से कई लोग काफी पैनिक हो गए। पैनिक होना भी लाजमी है क्योंकि आप लोगों को लग रहा है कि इस परसेंटाइल का क्या सिस्टम है। तो पहले मैं कुछ चीजें क्लियर कर दूं, बहुत ध्यान से मेरी बात सुनिएगा। जो आपको रैंक कार्ड दिया है, जो परसेंटाइल का आपको रिजल्ट भेजा है, उसके जरा नीचे आप रूल्स पढ़ोगे तो आप समझ जाओगे। परसेंटाइल का मतलब परसेंटेज नहीं होता है। तो अभी CET महाराष्ट्र ने परसेंटाइल डिक्लेयर किए। जैसे लास्ट ईयर रैंक आई थी तो रैंक के ऊपर ये प्रोटेक्ट करना बहुत आसान होता है कि कौन सा कॉलेज मिलेगा और कौन सा नहीं, पर परसेंटाइल पे बता पाना मुश्किल होता है क्योंकि 99 परसेंटाइल पे ही भाई कई बच्चे हैं। तो ऐसे में आप लोग परेशान ना हो, बहुत जल्दी मुझे लगता है रैंक आएगी। अभी सब पूरा प्रोसेस आप देखेंगे धीरे धीरे होता है नॉर्मलाइज। जैसे जेई में भी आपने देखा होगा पहले परसेंटाइल दिया जाता है, तो वैसे ही यहां पर अभी हमको परसेंटाइल दिया हुआ है। तो इस परसेंटाइल का मतलब यह हुआ कि आपका इतना परसेंटाइल है। अच्छा, CET महाराष्ट्र में एक चीज और इंपॉर्टेंट है कि जो अदर स्टेट का कोटा है वो अलग है और स्टेट का कोटा अलग है। यानी महाराष्ट्र डोमिसाइल वाले बच्चों को अलग कोटा मिलेगा, बहुत ज्यादा होता है उनका रिजर्वेशन, और अदर स्टेट के लिए कम। इनफैक्ट कई कॉलेजेस तो ऐसे हैं जहां पर अदर स्टेट के लिए सिंगल सीट भी नहीं है। तो इसलिए पहले तो पैनिक मत हो। जैसे आज कुछ बच्चों ने बोला सर हमारे 99.88 परसेंटाइल है, पर उसके बाद भी हमें टॉप 10 मिलेगा कि नहीं, या 97 परसेंटाइल है, 98, तो मैं आप सबको बोलूंगा अभी थोड़ा सा पेशेंस रखिए, बहुत जल्दी CET महाराष्ट्र की वेबसाइट पर आपको पता चल जाएगा कि आपके परसेंटाइल से क्या रैंक बन रही है या क्या स्कोर आपको मिलेगा, यानी स्कोर कार्ड आपको मिलेगा आने वाले समय में, पर उसके लिए परेशान मत होइए। दूसरा, जो बच्चे बीएचयू का एग्जाम दे रहे हैं उनको मैं स्पेशली बोलूंगा कि आप लोग अपने बीएचयू पे फोकस करिए। दो दिन बाद ही बीएचयू का एग्जाम है, उसके लिए आप सब लोगों को ऑल द बेस्ट। और जिन बच्चों ने ये पहले से सोच के रखा था कि CET महाराष्ट्र और बीएचयू का सर हम केवल एग्जाम देना चाहते हैं पर हमारा ड्रीम एनआईटी जाना ही है, और आप प्लीज बीएचयू के एग्जाम के बाद एक बैच लॉन्च करिएगा, तो मैंने फिफ्थ ऑफ अक्टूबर को न्यू बैच लॉन्च किया है, जो कि उन सभी बच्चों के लिए जो न्यू हैं, जो 22 को टारगेट कर रहे हैं, साथ ही साथ आपका अगर ड्रीम एनआईटी वाला है तो आप इस बैच को ऑनलाइन ज्वाइन कर सकते हैं। तो वंस अगेन एक बार बोलूंगा कॉन्ग्रेचुलेशन, पैनिक मत होइए। इस परसेंटाइल को देख के, इस परसेंटाइल पे बताना थोड़ा मुश्किल होता है कि कौन सा कॉलेज मिलेगा कौन सा नहीं। बहुत जल्दी क्लियरिटी आ जाएगी आपको रैंक कार्ड आने के साथ कि रैंक देंगे या स्कोर कार्ड, तो सब कुछ क्लियर हो जाएगा। अभी आप अपने बीएचयू एग्जाम के लिए फोकस करिए। Once again all the best and congratulation, thank you.